नमस्कार दोस्तों, sarkarijobgyan के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे आईटीबीपी कांस्टेबल भर्ती 2023 के बारे में। जी हां दोस्तों, आईटीबीपी कांस्टेबल के पदों पर निकाली गई लेटेस्ट वैकेंसीज की अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। So Indo Tibetan border police की तरफ से कांस्टेबल के पदों पर बम्पर भर्तियां देखने को मिलेंगी, जिनके लिए आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि यहाँ पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एंड आपको यहां पर पर मंथ पे स्केल कितना प्रोवाइड किया जाएगा। इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो वीडियो को लाइक जरूर देखिएगा। साथ ही में दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका ऑफिशियल Notification डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही में इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहां पर आप इजीली चेक कर पाएंगे ITBP Constable Recruitment 2023 के लिए जो Notification यहां पर रखा जाएगा, 9135 पोस्ट पर आपको जो है कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के लिए आपको वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। जीडी के पद पर आपके लिए वैकेंसीज रखी जाएंगी। एंड दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे फेसबुक ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे फेसबुक ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों यहां पर आपको लेटेस्ट वैकेंसीज की अपडेट सबसे पहले प्रोवाइड की जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों वैकेंसीज के ओवरव्यू के बारे में। तो देखिए, यहां से आप वैकेंसीज का ओवरव्यू इजीली चेक कर पाएंगे। ITBP Constable Recruitment 2023 के Notification के ओवरव्यू के बारे में बात करें तो आपका जो ऑर्गेनाइजेशन नेम रहेगा ये इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस रहेगा। आईटीबीपी की तरफ से आपकी वैकेंसीज को ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा and total number of vacancies आपको 9135 वैकेंसीज एक्सपेक्टेड देखने को मिलेंगी। जॉब लोकेशन आपकी ऑल ओवर इंडिया रहेगी। ऑल ओवर इंडिया में आपको कहीं पर भी ये जॉब प्रोवाइड की जा सकती है। साथ ही में ऑल ओवर इंडिया के मेल एंड फीमेल बहुत कैंडिडेट अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट से बिलोंग करता हो। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी itbppolice.nic.in रहेगी, जिस पर जाकर के आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। अप्लाइंग मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे एंड लास्ट डेट आपकी सितंबर 2023 रखी जाएगी। बात करते हैं दोस्तों वैकेंसीज के अपडेट के बारे में। तो देखिए, मेल कैंडिडेट के लिए आपको छह हजार एक सौ निवासी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए दो हजार नौ सौ छियालीस वैकेंसीज तक आपको देखने को मिल सकती है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी नौ हजार एक सौ पैंतीस वैकेंसीज आपकी यहाँ पर रहेंगी। एंड इसी के साथ में एज लिमिट के बारे में बात करें तो मिनिमम अठारह और मैक्सिमम तेईस साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एससी एसटी कैटेगरी को पांच साल के एंड ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल की गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा।
एंड दोस्तों बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो देखिए आईटीबीपी कांस्टेबल पद के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका यहाँ पर टेंथ क्लास पास होना जरूरी है। अगर आप अपना दसवीं क्लास पास कर चुके हैं तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। सैलरी आपको यहाँ पर लेवल थ्री से मिलने वाली है, जो कि आपका इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ रुपए तक बनेगा और सेवन सीपीसी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। General OBC and EWS category को सौ रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करवानी होगी। SC ST and PH category candidate को कोई भी एप्लीकेशन फीस सबमिट करवाने की जरूरत नहीं होगी। आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो देखिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, इसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा, देन आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फाइनल मेरिट लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। सो ये आपके कुछ स्टेप रहेंगे जिनके आधार पर आपका फाइनल सिलेक्शन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। एंड बात करते हैं दोस्तों how to apply के बारे में कि आप आईटीबीपी कांस्टेबल पद के लिए किस तरीके से अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ स्टेप प्रोवाइड किए गए हैं, आप इन स्टेप्स को फॉलो करके इजीली अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो अगर आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट वीडियो के लिए मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो लेकर के आ जाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटे के बटन को जरूर दबा लेना है ताकि जब भी मैं आपके लिए वो वीडियो अपलोड करूं तो उसकी Notification आपको सबसे पहले मिल जाए। बात करते हैं दोस्तों आईटीबीपी कांस्टेबल के लिए एग्जाम पैटर्न के बारे में, लेकिन उससे पहले फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए सोलह सौ मीटर की दौड़ रहेगी जिसे साढ़े सात मिनट में कंप्लीट करना होगा। ग्यारह फीट की आपकी लॉन्ग जंप रहेगी और साढ़े तीन फीट की आपकी हाई जंप यहाँ पर रहने वाली है। वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए आठ सौ मीटर की दौड़ रहेगी जिसे चार मिनट और पैंतालीस सेकंड में कंप्लीट करना होगा। नौ फीट की आपकी लॉन्ग जंप रहेगी और तीन फीट की आपकी हाई जंप यहाँ पर रहने वाली है। पीएचडी के बारे में बात करें तो ऑल कैंडिडेट की या फिर अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए हाइट रहेगी एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होनी चाहिए और यहाँ पर चेस्ट जो है मेल कैंडिडेट से सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर लिया जाएगा। इसी के साथ में अगर आप पहाड़ी क्षेत्र के कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। साथ ही में दोस्तों अगर आप एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मिनिमम मेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट रहेगी और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पचास सेंटीमीटर मिनिमम हाइट रहेगी। चेस्ट यहाँ पर छिहत्तर से इक्यासी सेंटीमीटर लिया जाएगा। रिटन एग्जाम के बारे में बात करें तो हंड्रेड नंबर का आपका ये पेपर रहेगा एंड इसमें आपसे जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, सारे के सारे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस आपके रहेंगे। जनरल इंग्लिश एंड हिंदी से दोनों लैंग्वेज में आपको जो है आपका एग्जाम देखने को मिल जाएगा और दो घंटे का आपका ये पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा। जनरल अर्थमेटिक एंड रीजनिंग से आपके तीस क्वेश्चन पचास नंबर के रहेंगे। साथ ही में दोस्तों जनरल नॉलेज से आपके पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के रहेंगे। जनरल इंग्लिश से आपके पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर के रहेंगे और कंप्यूटर नॉलेज से संबंधित दस क्वेश्चन दस नंबर के पूछे जाएंगे। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड नंबर के रहेंगे और दो घंटे का आपको यहाँ पर टाइम दिया जाएगा पेपर सॉल्व करने के लिए। इंपॉर्टेंट डेट आपकी जो है अगस्त दो हजार तेईस से लेकर लास्ट वीक से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो सकते हैं और सितंबर दो का लास्ट वीक आपकी लास्ट डेट रखी जाएगी। नवंबर दिसंबर 2023 में आपका एग्जाम डेट जो है यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर जो है आपकी एग्जाम डेट रिलीज कर दी गई है, तो नवंबर या फिर दिसंबर 2023 में जो है आपका एग्जाम भी कंडक्ट करवा लिया जाएगा। एंड इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका ऑफिशियल Notification डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही में इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस भर्ती से संबंधित सारे की सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिल गई होगी। वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।